NoFap पे मेरे फर्स्ट वीडियो के बाद आपको इतना तो पता चल गया होगा कि NoFap कम्युनिटी के हिसाब से नो मास्टरबेशन के क्या बेनिफिट्स है। But you know feed the idiot पे हम इस बात का पूरा अनबायस्ड रिव्यू देंगे कि इन बेनिफिट्स में कितनी सच्चाई है। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं अगेन आपको याद दिला देता हूं कि मास्टरबेशन एक सेंसिटिव टॉपिक है एंड प्लीज मेक श्योर कि आप इस इंफॉर्मेशन को सही तरीके से ही ले एंड किसी भी कम्युनिटी को कोई नेगेटिव कमेंट करके हर्ट ना करे। Let's start the discussion on nofap series, why masturbation is important. आपने पहली वीडियो में साइंटिफिक रिपोर्ट तो देखा ही होगा कि इजैकुलेशन नहीं करने से सेवन डेज में testosterone क्वांटिटी 145% तक बढ़ जाती है। पर यहां मैं आपको एक ट्विस्ट के बारे में बताना चाहता हूं। जिजांग यूनिवर्सिटी के उस स्टडी में जो 145% testosterone लेवल इंक्रीज हुआ था वो सीरम testosterone था। सीरम testosterone मतलब हमारी बॉडी का फुल testosterone काउंट, लेकिन हमारी बॉडी में सीरम testosterone के अंडर मल्टीपल टाइप्स के testosterone होते हैं, जिसमें से सिर्फ एक पर्टिकुलर टाइप ही फर्टिलिटी के लिए यूज हो सकता है। बाकी टाइप के testosterone हमारी बॉडी में दूसरे ही फंक्शन के लिए यूज होते हैं। इसकी कोई गारंटी नहीं कि हर किसी को सीरम testosterone के लेवल बढ़ने से फर्टिलिटी ही बढ़ती दिखे। इनफैक्ट हर किसी को सीरम testosterone के बढ़ने से अलग अलग तरह के ही एक्सपीरियंस दिखेंगे एंड कुछ केसेस में तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई भी इफेक्ट ना दिखे। ये अगर मैं डीप साइंटिफिक तरीके से समझाने जाऊं तो थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसलिए इसको थोड़े सिंपल तरीके से मैं एक एग्जांपल देके समझाता हूं। जैसे अगर आपका डीएचटी लेवल बढ़ेगा तो हेयर ग्रोथ बढ़ेगा, अगर आपका फर्टिलिटी बेस्ड testosterone बढ़ेगा तो ज्यादा फर्टिलिटी के चांसेस होंगे, अगर फ्री testosterone लेवल बढ़ेगा तो कुछ केसेस में आपको बेटर एपेटाइट दिख सकता है जिससे वेट गेन भी हो सकता है, या फिर फ्लूइड रिटेंशन या एक्ने की प्रॉब्लम भी दिख सकती है। इसी बेसिस पे आगे की वीडियो में NoFap और मास्टरबेशन का मसल बिल्डिंग के साथ रिलेशन भी आपको पता चलेगा। ट्विस्ट ये है कि अगर रिसर्च की माने तो कुछ केसेस में फर्टिलिटी रेट को बढ़ाने के लिए NoFap नहीं मास्टरबेशन जरूरी हो सकता है। जून 1975 की एक रिसर्च में डॉक्टर आर जे लेविन के अंडर में एक रिसर्च कंडक्ट की गई, जिसको साइंस डायरेक्ट मैगजीन में भी पब्लिश किया गया था। इस केस में उन्होंने ये प्रूव किया है कि इनफर्टिलिटी का स्पर्म से रिलेशन दो मेन कारण से हो सकता है। एक है टेराटोजूस्पर्मी, जिसमें यह होता है कि जहां नॉर्मल स्पर्म में एक नैरो हेड होता है एंड एक टेल, लेकिन एबनॉर्मल स्पर्म में कभी-कभी हेड ज्यादा राउंड होता है या ब्लंट होता है, जिससे वो सही स्पीड में स्विम नहीं कर पाता या एग तक पहुंच भी जाए तो उसको पेनिट्रेट करके फर्टिलाइज नहीं कर पाता। दूसरा कंडीशन है हाइपरस्पर्मी, जिसमें ज्यादा सीमन प्रोडक्शन में क्लियर फ्लूइड ज्यादा होता है एंड स्पर्म कम, और कभी-कभी ज्यादा फ्लूइड की वजह से स्पर्म प्रॉपरली यूट्रस तक पहुंच भी नहीं पाता एंड इससे फर्टिलिटी पे असर पड़ता है। अगर टेस्ट के बाद ये दिखे कि मेल्स को इसमें से कोई भी मेडिकल कंडीशन है तो उन्हें सेक्स की फ्रिक्वेंसी सिर्फ ओवुलेशन पीरियड में रखना चाहिए, मतलब तब जब फीमेल सबसे ज्यादा फर्टाइल है। एंड नॉन ओव्यूलेशन पीरियड में मेल्स को मास्टरबेशन जैसे मैकेनिज्म पे डिपेंड करना चाहिए। ये इसलिए क्योंकि गैप पीरियड में स्पर्म में सिर्फ प्लेन फ्लूइड या वाटर की क्वांटिटी या एबनॉर्मल शेप के स्पर्म को मास्टरबेशन करते रहने से घटाया जा सकता है। इससे स्पर्म का वॉल्यूम घटेगा, लेकिन जितना वॉल्यूम सेक्स के वक्त रहेगा वो एक्चुअली फर्टिलिटी वाला स्पर्म होगा, जिसमें फ्लूइड या वाटर की क्वांटिटी से एक्चुअल स्पर्म की क्वांटिटी ज्यादा होती है। मतलब पीरियोडिकली सेमिनल फ्लूइड को ऐसे निकाल देने से उनकी स्पर्म की क्वांटिटी इंप्रूव होगी एंड एक्चुअल प्रेगनेंसी के चांस इंक्रीज होंगे। 2009 में इंडियाना यूनिवर्सिटी में दो इंडिपेंडेंट स्टडी किए गए, जिसमें मेन एंड वुमेन के मास्टरबेशन हैबिट को स्टडी किया गया एंड रिजल्ट को जर्नल ऑफ सेक्सुअल मेडिसिन में भी पब्लिश किया गया। इनमें यह देखा गया कि 53% वुमेन एंड 45% मैन वाइब्रेटर यूज करते हैं फॉर मास्टरबेशन। यहां मेल वाइब्रेटर्स प्रोस्टेट स्टिमुलेशन के लिए एंड पीनस स्टिमुलेशन के लिए दोनों के लिए ही यूज किए जाते हैं। फीमेल्स में इस तरह से मास्टरबेशन की वजह positive sexual function, orgasm and sexual sensitivity देखी गई है। ये study centre for sexual health promotion in Indiana university के एसोसिएट डायरेक्टर डॉक्टर डेबी हर्बनिक के अंडर में कंडक्ट की गई थी। लेकिन ये स्टडी प्राइमरीली यूएस के पॉपुलेशन के ऊपर की गई थी और इस स्टडी में यूएस के ही 18 से 45 एज के रेंज के मैन एंड वुमेन पे ये सर्वे किया गया था। आपको ये ऑलरेडी पता है कि यूएस के मुकाबले बहुत सी ऐसी कंट्रीज है जहां सेक्सुअलिटी एंड मास्टरबेशन को उतने ओपन तरीके से देखा नहीं जाता। इंडिया में डेफिनेटली पिछले 10 सालों में काफी हद तक हमारा कल्चर इन टॉपिक पे ओपन जरूर हुआ है, पर यूएस के मुकाबले हम अभी भी इन चीजों को बहुत ही पिछड़े सोच से देखते हैं। इसी के बेसिस पे NoFap कम्युनिटी के रूल्स भी हमारे कल्चर में कुछ डिफरेंट ही एंगल से देखा जाता है। ये भी एक रीजन है कि NoFap इंडिया में इतना पॉपुलर क्यों हुआ है, क्योंकि आपको तो पता है कि यहाँ जो चीज टैबू होती है या जिसको सोसाइटी गलत मानती है, आयरॉनिकली वही चीज यहाँ सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग होने लगती है। मास्टरबेशन एक बहुत ही हेल्दी सेक्सुअल एक्टिविटी है एंड इसके अपने मेंटल एंड फिजिकल बेनिफिट्स है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि टीनेजर को जब प्यूबर्टी हिट करती है तब मास्टरबेशन एक बहुत ही कॉमन तरीका है जिससे बोथ मेल्स एंड फीमेल्स अपनी सेक्सुअलिटी को समझ सकते हैं। लेकिन हमारी कंट्री में मास्टरबेशन का एक बहुत ही बड़ा साइड इफेक्ट है। Do you know what? It is a guilt.
कितना गंदा आदमी हूँ मैं यार।
कुछ लोग ऐसे कल्चर से बिलोंग कर सकते हैं या ऐसे रिलीजन या स्पिरिचुअल प्रैक्टिस को मान सकते हैं जिसमें शायद मास्टरबेशन को गलत बताया जाता है। इस केस में मास्टरबेशन को डर्टी, शेमफुल ऐसे टाइप के टर्म से डिस्क्राइब किया जाता है। ऐसे सिनेरियो में ट्रस्ट मी, आपको NoFap की नहीं ऐसे किसी सपोर्ट ग्रुप की जरूरत है जो आपको मास्टरबेशन से गिल्ट को सेपरेट करने का हेल्दी तरीका समझा सके। Please do not join nofap out of guilt for masturbation. Nofap join करने से आपको कोई मेडल नहीं मिलेगा। हाँ, ऐसे केसेस में psychological therapy is very helpful. मैं कुछ बहुत ही ट्रस्टेड रिसोर्सेज यहां आपके साथ शेयर कर रहा हूं टू हेल्प यू।
ये अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का ऑफिशियल साइकोलॉजिस्ट लोकेटर है, जिसमें सभी professionals रजिस्टर्ड एंड सर्टिफाइड है। आप इनमें से किसी पे भी बहुत ही ऑनेस्टली भरोसा कर सकते हैं। ये again American Association of Sexuality Educators, counsellor and therapist का ऑफिशियल रिसोर्स है, जिसमें आप सर्टिफाइड सेक्स थेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट को ढूंढकर उनसे ऑनलाइन कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। ये अगेन बहुत ही डार्क साइड है मास्टरबेशन का, जिसको भी NoFap कम्युनिटी में बहुत ही डीपली डिस्कस किया जाता है। कुछ लोग मास्टरबेशन से एडिक्टेड हो जाते हैं। अगर आपको ये नहीं समझ आ रहा कि आपके मास्टरबेशन हैबिट्स नॉर्मल है या एडिक्शन के लेवल पे, तो आप खुद से कुछ सवाल पूछ सकते हैं। क्या मास्टरबेशन की वजह से आप अपनी डेली एक्टिविटीज या काम को स्किप कर रहे हैं? क्या मास्टरबेशन की वजह से आप अपने जॉब या स्कूल जाने में रेगुलर नहीं हो पा रहे? क्या आप फ्रेंड्स के साथ या फैमिली के साथ बाहर जाने या कोई एक्टिविटी के प्लान कैंसिल करने लगे हैं ताकि आप सिर्फ अपने रूम में रह के मास्टरबेट कर सके? क्या आप मास्टरबेशन की वजह से इंपॉर्टेंट सोशल फंक्शंस, फेस्टिवल्स या इवेंट मिस कर रहे हैं? अगर ऐसी सिचुएशन में आपका आंसर यस है तो yes, there is a chance that you are addicted to masturbation. इस एडिक्शन से आपके लाइफ के रिलेशनशिप्स एंड स्टडी हार्म हो सकते हैं एंड आप लाइफ में कम प्रोडक्टिव बन सकते हैं। अगेन इन दिस केस आपको ट्रेंड साइकोलॉजिकल थेरेपी पे ट्रस्ट करना चाहिए एंड आप ऑनलाइन भी इसके लिए कंसल्टेशन ले सकते हैं। इसके अलावा इस केस में आप NoFap कम्युनिटी के रूल्स के हिसाब से अपने आप को शॉर्ट टर्म के लिए मास्टरबेशन डिसिप्लिन में ला सकते हैं। एक शॉर्ट टाइम के लिए मास्टरबेशन पे आप जो टाइम यूजली स्पेंड करते हैं वही टाइम आप कोई और एक्टिविटी से रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे कि फ्रेंड्स के साथ टाइम बिताइए, यूट्यूब पे Feed The Idiot की वीडियोस देखिए, एक्सरसाइज करिए एंड कुछ नहीं तो फैमिली के साथ कोई टीवी सीरियल ही देख लीजिए। इन शॉर्ट आप NoFap को एज अ टेस्ट भी यूज कर सकते हैं, सिर्फ ये देखने के लिए कि क्या आप सच में मास्टरबेशन से एडिक्टेड है या सिर्फ लॉकडाउन में आपके पास इतना बेकार का टाइम था कि masturbation become your time pass. लेकिन NoFap को पूरी तरह से ही बेनिफिशियल मान लेना शायद सही नहीं होगा, क्योंकि as you can see science does not support it fully. पर कोई बात नहीं, अभी सीरीज आगे बाकी है एंड इस सीरीज के एंड तक आपको इस बात पे कोई शक नहीं रहेगा कि NoFap आपके लिए है या नहीं। पर डेफिनेटली आप हर वीडियो के बाद अपना ओपिनियन भी शेयर करिए, क्योंकि it really matters to me. I will be back with my next video very soon. Till then stay safe, be happy.